नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Trick Point में। आज मैं आप सबके सामने अंतर्राष्ट्रीय संगठन और उनके स्थापना वर्ष से संबंधित ट्रिक लेकर उपस्थित हुआ हूं। इससे पहले मैंने इस वीडियो का Part-1 upload कर दिया है। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे रखी है, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे आग्रह करूंगा कि वीडियो को अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी WMO, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1951 में। तो अल्फ़ाबेट में अगर W का स्थान देखें तो वह 23 नंबर पे है, M का स्थान 13 नंबर पे और O का स्थान 15 नंबर पे। तो 23 और 13 हो गया 36 और 15 मिला के हो गया 51। तो WMO यानी विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1951 में। क्लियर है। अगला है गैट, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1947 में। तो गैट को याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं गॉट, गॉट मतलब बकरी, और 47 को याद करने के लिए कर लेते हैं स्वस्थालिस, 47 और स्वस्थालिस। तो आपको पता है कि जब बकरी की बलि दी जाती है तो हमेशा स्वस्थ बकरे की बलि दी जाती है, है ना, हमेशा स्वस्थ बकरी की बलि दी जाती है। तो स्वस्थ से हो गया स्वस्थालिस और बकरी यानी गॉट, तो गॉट से हो गया गैट। तो गैट की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1947 में। क्लियर है। अगला है विश्व व्यापार संगठन, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1995 में। तो विश्व व्यापार संगठन में एक शब्द लिखा हुआ है व्यापार, और व्यापार हमेशा व्यक्ति नफ़ा कमाने के लिए करता है। नफ़ा का मतलब होता है प्रॉफिट और लॉस का मतलब होता है नुकसान। तो नफ़ा कमाने के लिए हर व्यक्ति व्यापार करता है। तो नफ़ा में है दो शब्द, एक ना और दूसरा फा। तो ना से हो गया 9 और फा से 5, तो 9 और 5 मिलके हो गया 95, अर्थात 1995। और नफ़ा कमाने के लिए क्या करते हैं? व्यापार। तो व्यापार से हो गया विश्व व्यापार संगठन। तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1995 में। क्लियर है। अगला है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1967 में। तो 67 से एक मिलता जुलता शब्द है सरस्वती। 67 और सरस्वती दोनों एक दूसरे से मिलते जुलते शब्द हैं। और दूसरी तरफ शब्द लिखा हुआ है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, जिसमें एक शब्द है बौद्धिक, अर्थात बुद्धि की बात हो रही है। तो आपको पता है कि जो सरस्वती माता हैं वह बुद्धि की देवी हैं, है ना। तो बुद्धि की देवी सरस्वती माता हैं, तो सरस्वती से हो गया 67 और बुद्धि से हो गया विश्व बौद्धिक संपदा संगठन। तो विश्व बौद्धिक संपदा संगठन की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1967 में। क्लियर है। अगला है यूनेस्को, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1946 में। साथ ही यूनिसेफ की स्थापना भी सन 1946 में ही हुई थी। तो आपको पता है कि यूनेस्को राष्ट्रीय स्मारकों को विश्व धरोहर के रूप में चिन्हित करके उनको अपने आश्रय में लेता है।
आश्रय में लेने का अर्थ है अपनी छाया में लेना। तो छाया से हो गया 46 अर्थात 1946। तो जब यूनेस्को किसी भी चीज़ को अपनी छाया में ले लेता है तो वह चीज़ सेफ हो जाती है। तो सेफ से हो गया यूनिसेफ और 46 से सन 1946। तो यूनेस्को और यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1946 में। क्लियर है। अगला है एशियाई बैंक, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1966 में। तो एशियाई बैंक में एक शब्द लिखा हुआ है सिया। सिया अर्थात सीता माता की बात हो रही है। तो जब रावण सीता माता को छीन कर लंका ले गया था तो सब वहाँ उसको बोल रहे थे कि छी छी ये सिया को छीन के लाया है, है ना। सभी बुरा बोल रहे थे उसको कि छी छी ये सिया को छीन के लाया है। तो छी छी से हो गया 6 6 अर्थात 66। और सिया से एशियाई विकास बैंक। तो एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1966 में। क्लियर है। अगला है विश्व श्रम संगठन, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1919 में। तो विश्व श्रम संगठन में एक शब्द लिखा हुआ है श्रम। तो श्रम से एक शब्द बनता है परिश्रम। तो अगर आप किसी भी जॉब को करना चाहते हैं तो आप अच्छी परिश्रम करते हैं, और जब आप परिश्रम करते हैं तो हर व्यक्ति यही कहता है कि नाइस, अच्छा कर रहे हो, लगे रहो, है ना। हर व्यक्ति क्या कहता है कि नाइस, अच्छा कर रहे हो। तो नाइस से हो गया 19 अर्थात 1919। और जब आप परिश्रम करते हो तो परिश्रम में है श्रम शब्द, तो श्रम से हो गया विश्व श्रम संगठन। तो विश्व श्रम संगठन की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1919 में। क्योंकि जब आप परिश्रम करते हो तो हर व्यक्ति यही कहता है कि नाइस, अच्छा कर रहे हो, लगे रहो, आपको एक दिन जॉब जरूर मिलेगी। क्लियर है। अगला है नाटो, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1949 में। तो नाटो में एक शब्द छुपा हुआ है नाटा। नाटा का मतलब होता है छोटा, और दूसरी तरफ शब्द लिखा हुआ है 49। तो 49 में शब्द लिखा हुआ है ऊंचा। तो नाटा और ऊंचा दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो आपको नाटो देखकर ऊंचा अर्थात 49 याद आ जाएगा। तो नाटो की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1949 में, क्योंकि नाटा का उल्टा होता है ऊंचा। क्लियर है। अगला है एमनेस्टी, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1961 में। तो एमनेस्टी में एक शब्द लिखा हुआ है नेस्ट। नेस्ट का मतलब होता है घोंसला। तो जब कोई भी पक्षी घोंसला बनाता है तो जो दूसरे पक्षी होते हैं वह उस घोंसले को एक टक देखते हैं, है ना। या फिर जो शिकारी पक्षी होते हैं वह दूसरे पक्षी के घोंसले को एक टक देखते हैं, जिससे कि वह पक्षी उड़ जाए तो वह उसके घोंसले में बैठे हुए छोटे पक्षियों का शिकार कर ले, है ना। इसीलिए शिकारी पक्षी दूसरे पक्षी के घोंसले को यानी नेस्ट को एक टक देखते हैं। तो नेस्ट से हो गया एमनेस्टी और एक टक से हो गया 61। तो एमनेस्टी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1961 में, क्योंकि शिकारी पक्षी दूसरे पक्षी के घोंसले को एक टक देखते हैं। क्लियर है। अगला है विश्व शरणार्थी उच्चायोग, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1950 में। अगर 50 में पा को बा कर दें तो हो जाएगा बच्चा, अर्थात बचाने की बात हो रही है। और दूसरी तरफ शब्द लिखा हुआ शरणार्थी।
तो जब एक देश अपने देश के लोगों के ऊपर शोषण करता है या फिर उनको अपने देश से भगा देता है, तो वह दूसरे देश से बोलते हैं कि हमको अपने शरण में ले लो और हमको बचा लो, है ना। क्या बोलते हैं कि हमको अपने शरण में लेकर बचा लो। तो बच्चा से हो गया 50 और शरण से हो गया विश्व शरणार्थी उच्च आयोग। तो विश्व शरणार्थी उच्च आयोग की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? बच्चा से सन 1950 में। क्लियर है। लास्ट है अंकटाड, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1984 में। तो अंकटाड में एक शब्द लिखा हुआ है अंक। अंक की अगर बात करें तो अंकों की खोज कहाँ हुई थी सबसे पहले? भारत में, है ना। अगर हम शून्य की बात करेंगे तो शून्य की खोज कहाँ हुई थी? भारत में। यानी अंकों की जो खोज है वह भारत में हुई थी सबसे पहले। फिर इस खोज को दूसरे लोगों ने चुरा कर उपयोग किया। तो चुरा लिया था अंकों को, तो चुरा से हो गया 84 अर्थात 1984। और क्या चुरा लिया था? अंकों को, तो अंक से हो गया अंकटाड। तो अंकटाड की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1984 में। क्लियर है। तो इस तरह से अपना टॉपिक कंप्लीट हुआ। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।